गूड मॉर्निंग स्टूरेंट्स गिर्द दास मुद्रा बाल भारती माध में विध्याले के यूट्यूब चैनल में आप सब बच्चों का स्वागत है आजंक अक्षा दस विशे हिंदी गद्य भाग के अंदर गट पाठ सोला यतिंतर मिश्रजी का नौबत खाने में बावदत पढ़ेंगे उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि कुरोना अभी पून रूप से नहीं गया है इसने पून प्रेपैर पसाने शुरू करती है इसलिए कलेक्टर के नीदैश अनुसर विध्याले में आवकाश कर दिया गया है और विध्याले के मात Catholics से ही ओन्लाइन क्लास का संचालन करने को आदिश जारी किया गया है इसलिए आज से आपकी ओनलाइन काशे शुरू हो रही है इसलिए आप गर पे रहें और शुरक्षित रहें तो आज हम पाट सुला यतिंद्र मिश्र जी के पहले बारे हम पहले जानते है ये लेख़ परीचे आप पनी कोपी में भी करेंगे यतिंद्र मिश्र का जनम सन 1977 में अहोध्या उत्तर परदेश में हुआ उन्होंने लखनों विश्व ध्याले लखनों से हिंदी में में किया वे आजकल 77 लेखन के साथ अर्ध वार्षिक सहित पत्रिका का संपादन कर रहे हैं 1989 में में सहित्या और कलाओ के सवखधन और अनुश्यलन के लिए एक सांस्कृतिक नियास विमला देवी फांडेशन का संचालन भी कर रहे हैं यतिंद्र मिश्र के तीन कावे संगराय प्रकाशित हुए हैं यतिंद्र मिश्र के कितने तीन कावे संगराय हैं यदा कदा अयुद्या तथा अन्य कवीता है डियोडी पर आलाप डियोडी मतलब दहलीज ओके ये आपको करना है याद ओके सबसे इंपोर्टन चीज़ है इसके अलावा शास्त्रिय गाई का गिरिजा देवी के जीवन और संगी साथ धना पर एक पुस्तक गिरिजा लिखी रिती काल के अन्तिम प्रतिनिधी कवी दिज़ देव की गरंथावरी 2000 का संबाधन किया खुवर्ट नारायन पर केंद्रेत दो पुस्तकों के अलावा इस्पिक मैके के लिए विरासत 2000 के कारिकरम के लिए रुपक कलावपर केंद्रेत थाती का संबाधन भी या युवा रचनाकार यतिंदर मिश्र को भारत भूषण अगरवाल कविता सम्मान हेमंत इस्मिरती कविता पुरुसकार रितुराज सम्मान आदि कई पुरुसकार प्राप्त हुए कवीता, संगीतव, अन्या, ललित कलाओं के साथ समाज और संस्कृति के विविद छेत्रम विव्यूम की गहरी हिरुची है तो बचों ये था यतिंद्र मिश्रजी का लेखक परीचे इसके अंतरगत उनका जनम भी कहां पढ़े उन्होंने क्या शिक्षा ग्रहन की उन्होंने कितनी पत्रिकाव का संबादन किया और उनके कौन-कौन से काविय थे इसके बारे में हमने जाना और उन्हें कौन-कौन से पुरुषकारों से सम्मानित भी किया गया था और वे समाज और संस्कृति के विद्चेत्रों में भी अप्रूंकी गेहन रूची थी रूची है उसके बारे में हम ने पड़ा अब हम इनी कही पार्ट नौबत खाने में इबादत का शारांस जानेंगे ये देखिए नौबत खाने में इबादत प्रशिद सैनाई वादक कोने प्रशिद सैनाई वादक उसताद बिसमिल्ला खापर रूचक शैली में लिखा गया व्यक्ति चितर है यतिंद्र मिश्य ने बिस्मिल्ला खा का परिचे तो दिया ही है साथ ही उनकी रूचियों उनके अंतरमन की बुनावट संगीत की साधना और लगन को सवेदंशील भाषा में व्यक्त किया है उन्होंने यह भी इसपस्ट किया गया है की संगीत एक क्या है आराधना है आराधना मतलब एक पूजा है एक भक्ती है इसका विधिविधान है वे एक विधी होती है मतलब की नियम होते हैं इसका शास्त्र है इस शास्त्र से परिचे आवशक है सिर्फ परिचे ही नहीं उसका अभ्यास भी जरूरी है मतलब कि प्रैक्टिस भी उनकी बहुत जरूरी होती है और अभ्यास के लिए गूरु शिश्य परंपरा भी जरूरी है पूर्टन मैता जरूरी है मतलब कि एकदम भरम जाना बहुत जरूरी होता है धैरिय जरूरी होती है मन्थन जरूरी है इस लगन और धैरिय वह लगन और धैरिय बिस्मिल्लाखा में रहा है मतलब कि बिस्मिल्लाखा जी एक ऐसे शेहनाई वादक उस्ताद थे जिनको अपनी शेहनाई वादक में उन्होंने प्रमेंटा हसिल की थी जिसके लिए उन्होंने क्या गया था पून्ट तनमयता रखी थी धैरिय रखा था और मंधन भी किया था तभी असी वर्ष की उम्र में भी उनकी साधना चलती रही वे असी वर्ष तक साधना करते रहे यतिंद्र मिश्र संगीत की शास्तिर परंपरा के गहरे जानकर है इस पार्ट में इसकी कई अनुगुंजे हैं जो पार्ट को बारबा पढ़ने के लिए आमांतिरत करतीय मतलब की बुलाती है भाषा, सहच, परवा, मई, तथा प्रसंगों और संदर्बों से भरी हुई है तो बचों इस पार्ट के अंतरकत हम सहनाई, वाद, गुस्ताद, बिस्मिला, खां के बारे में भी पढ़ेंगे ठीके, आगे देखते हैं इस पार्ट की तरफ चलते हैं नौबत खाने में इबाद, सबसे पहली बाद, नौबत खाने क्या होता है नौबत खाना वह इस्थाने जिसके परवेश द्वार के सबसे उपर मंगल धनी बस्ती रह दिये, वह उसका इस्थान होता है ठीके, इबादत मतलब प्राथना सन 1916 से 1922 के आसपास की काशी पंच गंगा घाट इस्थिद्बालाजी मंदिल की डोडी मतलब धनी डोडी का नौबत खाना और नौबत खाने से निकलने वाली मंगल धनी अमीरुदीन सिर्फ 6 साल का है और बड़ा भाई शम्शुदीन 9 साल का अमीरुदीन को पता नहीं कि राग किस चीरिया को कहते हैं कौन है एक तो अमीरुदीन है और शम्शुदीन और ये लोग है मामुजान वगेर जो बात-बात पर भीम पलासी और मुलतानी कहते रहते हैं क्या वाजिब पत्तब हो सकता है इन शब्दों का इस लिहाज से अभी उम्र नहीं है अमीरुदीन की जान सके इन भारे शब्दों का वजन कितना होगा गाया इतना जरूर है गोया इतना जरूर है कि मामदे सादिक हुशेन तथा अलि वख्ष देश के जाने माने शहनाई वादख है कौन है अमिरुदीन और शम्शुदीन के जो मामा थे वे सादिक हुसेन तथा अली बख्ष देश के जाने वाने क्या थे शेहनाई वादक हैं विबिन रियास्तों के दर्बार में बजाने जाते रहते हैं यह मतलब बहुत उसमें जो रियास्त थी उनके दर्बार में बजा जाकर बजाना गाते थे और बजाते थे तो उनको बहुती यहीं स capitalize का बहुत ज़ादा मनोरंजन होता था इस सेनाई से रोज नाम चे में बाला जी का मंदिर सबसे उपर आता था रोज नामची में बाला जी का मंदिर सबसे उपर आता है हर दिन की शुरुआत वही ड्योडी पर होती है मंदिर के विद्रोहों को पता नहीं कितनी समझ है जो रोज बदल बदल कर मुलतानी कल्यान ललित और कभी भैरो रागो को सुनते रह का उनके अब्बा जान भी यही ड्योडी पर शेनाई बजाते रहते हैं अमिरु दिन का जर्म डुम्राहा बिहार के एक संगीत प्रेवी परिवार में हुआ पांच छे वर्ष डुम्राओं में बिता कर वह नाना के घर ननिहाल काशी में आ गया है डुम्राओं का इत्यास में कोई स्थान बनता हो ऐसा नहीं लगा कभी भी पर यह जरूर एक शेनाई ऊर ढुम्राह एक दूसरे लिए उप्योगी हैे शेनाई बजा निकले रीड का परवावता है किसके लिए रीड का परियोगता है रीड अंदर से पोली होती है जिसके सहारे शेनाई को फूटा जात ये जो शैनाई होती है उसे वो क्या दिये उसके अंदर रीड होती है जो कि बहुत ही कोमल होती है और इसमें रीड और नरकट होता है वो किसे वो एक परकार की घास से बनाई जाती है जो डुमराव में मुक्यत सोम नदी के किनारों पर पाए जाती है कहां पाए जाती है सोम नदी के किनारों पर पाए जाती है इतनी ही महत्ता है इस समय डुमराव की जिसके कारण शैनाई जैसा वात्य बसता है फिर अमिरुदिन जो हम सब के प्रिये हैं अपने उस्ताद बिस बिस्मिल्ला खाँ है उनका जन्मिस्थान भी डुम्राव ही है इनके परदादा उस्ताद सलार हुसेन खाँ डुम्राव निवासी थे बिस्मिल्ला खाँ उस्ताद पैगंबर वक्ष खाँ और मिठान के छोटे शहाब जादे हैं अमिरी दून की उम्र अभी 14 साल है मसलन बिस्मिल्ला खाँ की उम्र अभी 14 साल वही काशी है वही पुराना बाला जी का मंदिर जहाँ बिस्मिल्ला खाँ को नौबत खाने रियाज के लिए जाना पड़ता है मगर एक रास्ता है बाला जी मंदिर तक जाने का यह रास्ता रसुलन बाई और बत्तुलन बाई के यहां से उकर जाता है इस रास्ते से अमिरुदिन को जाना अच्छा लगता है इस रास्ते न जाने कितने तरह के बोल बनाओ, कभी ठुमरी, कभी टपे, कभी दादरा के मार्फत ड्योडी तक पहुंसते रहते हैं रसुलन और बतुलन जब गाती है तब अमिरुदिन को खुशी मिलती है अपने धिरो शाक्षात कारों में बिस्मला खांसाब ने स्युकर किया है कि उन्हें अपने जीवन के आरंबिक दिनों में संगीत के प्रती आसत्ती इनी गाये का वेहनों को सुनकर मिली है कौनते है रसुलन और बतुलन एक परकासे उनकी अभोध उम्र में अनुभव की स्लेट पर संगीत प्रेणा की वर्णमाला रसुलन बाई और बतुलन बाई ने उकेरी थी बैदिक इधिहास में शेहनाई का कोई उलेख नहीं मिलता इसे संगीत शास्त्रा के अंत्रगत सुशिर वाध्यों में गिना जाता है अरब देश में फूक कर बजाये जाने वाले वाध्य जिसमें नाड़ी नरकट या रीड होती है को नए बोलते हैं नए शेहनाई को शाहने यह अथार्त शुशिर वाध्यों में शाह की उपादी दी गई है सोल्वी श्रतापती के उत्राध में तांसेन के द्वारा रची बंदिश जो संगीत राग कल्प दुर्म से प्राप्थ होती है में शेहनाई, मुरली, वन्शी, श्रंगी एवन मुर्चंग आदी का मनन आया है शेहनाई, मुरली, वन्शी, श्रंगी क्या आती है? श्रंगी आती है जो सीन के द्वारा को जो वाध्यंत्र बना होता है ये सारे वाध्यंत्रे हैं यमारे संगीत से संबंदे अवधि प्रारंप्रिक लोग गीतों इमुन चेती में शैनाई का उलेक बारबा मिलता है मंगल का परिवेस प्रतिष्टित करने वाला यह वाध्य इन जगों पर मांगलिक विधी विधानों के अउसर पर ही परियोग्ध हुआ है दक्षिन भारत के मंगल वाध्य नाग स्वरम की तरह शैनाई प्रभाति की मंगल ध्वनी का संपूरक है शैनाई के इसी मंगल ध्वनी के नायक बिस्मिल्ला खासाब 80 बरस से सुर मांग रहे हैं सच्चे सुर की नेमत असी बरस की पांचो वक्त वाली नमाज इसी सुर को पाने की प्राथमें खर्च हो जाती है लाखो सजदे इसी एक सच्चे सुर की बादत में खुदा के आगे चुपते हैं वे नमाज के वाद सजदे में गिर्गराते हैं मेरे मालिक एक सुर बख्ष दे सूर में वह तासीर पैदा करते की आँखों से सचे मोती के तरह अनगर आशों निकला अनगर बतला बहुत सारे बिना जिसकी कोई गिंती ना हो उनको यकीन है कभी खुदा यूँ ही उन पर महरबान होगा और अपनी जोली से सुर्गा फल निकाल कर उनकी और उच्छा लेगा फिर कहेगा ले जामरियो दिन इसको खा ले और कर ले अपनी मुराद पूरी अपने उहा पोह से बचने के लिए उहा पोह मतलब उल्जन के लिए हम स्वेम किसी शरण किसी गुफा को कोशते हैं जहां अपनी दुष्चिंताओं दुरबलताओं को छोड़ सके और वहां से फिर अपने लिए एक नया तिलिस्म गर सके मतलब रहस्य हीरन अपनी ही महक से परेशान पूरे जंगल में उस वरदान को खोशता है जिसकी गमक उसी में समा ये मतलब की घंद असी बरत से बिस्मिल्ला खाँ यही सोचते हैं कि सातों सुरों को बरतने की तमीज उन्हें सलीके से अभी तक क्यों नहीं आई बिस्मिल्ला खाँ और शेहनाई के साथ जिस एक मुस्लिम परो का नाम जुड़ा है वह है मुहरम मुहरम का महिरा वह होता है जिसमें शिया मुसल्मान हजरत इमाम हुसेन एक उनके कुछ वन्शजों के प्रती अजादारी शोख मनाना मनाते हैं पूरे दस दिनों का शोख है वे बताते हैं कि उनके खांतान को कोई भी वेक्ती मुरम की दिरों में न तो शेहनाई बजाता है नहीं किसी गाउं के संकीत के कारिक्रम में शिर्कत ही करता है आठवी तारिक उनके लिए खास मेहत्व की है इस दिन खा सब खड़े होकर शेहनाई बजाते हैं वह दाल मंडी में फापतान के करीब आठ किलोमेटर की दूरी तक पैदल रोते हुए नोहा बजाते जाते हैं इस दिन कोई राग नहीं बचता राग रान्यों की अदायक का निशेद है इस दिन उनकी आखे इमाम हुसेन और उनके परिवार के लोगों की शहादत में नम रहती है अजागारी होती हजारो आखे नम हजारो वरस की परंपरा पुनर जीवित मुहरम संपन होता है एक बड़े कलाकार का सहजमान में रुप ऐसे उसर पर आसनी से दिख जाता है मुहरम के गम्ज़धा महोल से अलग कभी सुकून के शणों में वे अपनी जवानी के दिनों को याद करते हैं वे अपने रियाज को कम उन दिनों के अपने जुलून को अधिक याद करते हैं अपने अब्बाजान और उस्ताद को कम पक्का माहाल की कल सुम्हलवाईन की कचोड़ी वारी दुकान वह कीता बादी और सुचलोचना को ज्यादा याद करते हैं कैसे सुजुलोचना उनकी पसिंद्धा हुरोईन तरही थी बड़ी रहसे में मुस्करहट के साथ गालों पर चमक आ जाती और खासाब की अनुभवी आँखे जल्दी ही किस से हस देने की ईश्वेरिय करपा आज भी बदस्तूर कायम है बदस्तूर शब्त का अर्थ होता है तरीके से इसी बाल सुनुभ हसी में कई यादे बंध है वे जब उनका जिक्र करते हैं तब फिर उसी नैसरगिक आनन में आखें चमक उठती है नैसरगिक मतलब प्राकतिक्या स्वाभाविक अमिरु दिन तब सिर्फ चार साल का रहा होगा छुपकर नाना को शैनाई बजाते हैं वे सुनता था सोचता लगता है मीठी वाली शैनाई दादा कहीं और रगते हैं जब मामू अली बख्ष खां जो उस्ताद भी थे शैनाई बजाते हैं वे सम पर आए तब धर से एक पत्थर जमीन पर मारता था सम पर आने की तमीज उन्हें बच्पन में ही आ गई थी मगर बच्चे को यह नहीं मालूँ था कि दादा वहाँ करके दी जाती है सिर्फ हिला कर दी जाती है पत्थर पटक कर नहीं और बच्पन के समय फिल्मों के बुखार के बारे में तो पूछ नहीं किया उसमें थर्ड क्लास के लिए छे पैसे का टिकट मिलता था अमिरुदिन दो पैसे मामू से, दो पैसे मौसी से और दो पैसे नानी से लेता था फिर गंटो रायनों में लगकर टिकट हासित करता था इधर सुलोचना के नई फिल्म सिनेमा हाल में आई उधर अमिरुदिन अपनी कमाई लेकर चला फिलम दिखने जो बालाजी मंदी पर रोज से नाई बजाने से उसे मिलती थी एक अठनी महनदाना उस पर यह शौक जबर्दस्त की सुलोसना की कोई नई फिलम न छुटे और कलसुम की देशी गी वाली दुकान वहां की संगीत में कचोडी संगीत में कचोडी इस तरह क्योंकि कलसुम जब कलकलाते गी में कचोडी डालते थी उस समय चंसे उटने वाली आवास में उन्हें सारे आरोह दिख जाते थे राम जाने कितनों ने ऐसी कचोड़ी खाई होगी मगर इतना तय है कि अपने खासाप रियाजी और स्वादी दोनों रहे हैं और इस बात में कोई शक नहीं की दादा की मीठी शेनाई उनकी हाथ लग चुकी है काशी में संगीत आयोजन की एक प्राचीन एवं अधवत परंपरा है यहां आयोजन पिछले कई बर्सों से संकट मोचन मंदिर में होता आया है यहां मंदिर शहर के दक्षिन में लंका पर इस्थित है वह हन्मान जेनती के अवसरवा यहां पांचों दिनों तक शास्त्री एवं उप शास्त्री गायरवादन की उत्रश्ट के सभा होती है इसमें बिस्मलाखा अवश्य रहते हैं अपने महजब के प्रती अतितिक समर्पित उस्ताद बिस्मलाखा की शद्दा काशी विश्वनाथ जी के प्रती भी अपार थी वे जब भी काशी से बाहर रहते तब विश्वनाथ वबालाजी मंदिर की दिशा की अव्मोह करके बैठते थोड़ी देरी सभी मगर उसी और शैनाई का प्याला खुमा दिया जाता है और भीतर की आस्ता रीड के माद्यम से बसती है खास आपकी एक रीड पंदरा से बीस मिन्ट के अंदर गीली हो जाती है तब वे दूसी रीड का इस्तमाल दिया करते है अक्सर कहते हैं क्या करे मिया इक आशी छोड़ का कहा जाए गंगा मिया यहां बाबा विश्मनात यहां बाला जी का मंदिर यहां यहां हमारे खांदान की कई पुष्टों ने सहनाई बजाई है हमारे नाना तो वहीं बालाजी मंदिर में बड़े परतिष्टित सेनाई वाज कर चुके हैं अब हम क्या करें मरते दम तक नहीं सेनाई चूटेगी ना काशी जिस जमी ने हमें तालीम दिये जहां से अदब पाईए वो कहां मिलेगी शेनाई और काशी शेबढ़कर कोई जन्नत नहीं इस धर्ति पर हमारे लिए काशी संस्कृति की पार्शाला है शास्तरों में आनंद कानन के नाम से परतिष्टित काशी में कलादर हनुमान वर नरत्य विश्वनात है काशी में बिस्मिला खा है काशी में हजारों सालों का इतिहास है जिसमें पंडित कंठे महराज है विद्यादरी है बड़े रामदाची है मौजू दीन खा है वह इन रसिकों से उपरत होने वाला अपार जन्न समू है यह एक अलग काशी है जिसकी अलग तजीब है अपनी बोली और अपने विशिष्ट लोग इनके अपने उत्सव हैं पर अपना गम अपना सहरा बनना और अपना नोहा आप यहां संगीत को बक्ती से बक्ती को किसी भी धर्म के कलाकार से कंजरी को चेती से विशुनात को विशालाक्षी से बिस्मिला खां को गंगाद्वार से अलग करके नहीं देख सकते अक्सर समारो एवं उत्सवों में दुनिया कहती है वे बिस्मिला खां का वे बिस्मिला खां है वे बिस्मिला खां का मतलब बिस्मिला खां की शेहनाई शेहनाई का तात्परी है बिस्मिला खां का हाथ हाथ से आश्य इतना भर है कि बिस्मिला खां की फूक और शेहनाई की जायदूई आवाज का असर हमारे सी चड़कल बोलने लगता है शेहनाई में सरगम भरा है खास आपको ताल मालू है राग मालू है मालू है ऐसा नहीं कि बेताले जाएंगे शेहनाई में साथ सुर लेकर निकल पड़े शेहनाई में परवदिगार गंगा मैया उस्ताद की नसीयत लेकर उतर पड़े दुनिया कहती सुभान अल्ला तिस पर बिसमला कहते अलम दुल्ला छोटी छोटी उपसे मिलकर एक बड़ा आकार बनता शेहनाई का कर्तब शुरू होने लगता बिसमला का का संसार सुरिला होना शुरू हुआ फूक में अजान की तासीर उतरती चली आई देखते देखते शेहनाई डेड सतक के साज से दो सतक का साज बन साजों की कतार में सर्थाज हो गई अमरी दिन की शेहनाई गुज उठी उस फकीर की दुआ लगी जिसने अमरी दिन से कहा था बजा बजा किसी दिन एक शिश्या ने डरते डरते खास आपको टोका बाबा आप यह क्या करते हैं इतनी परिश्टा है आप तो आपको भारत रत्र भी मिल चुका है यह पटी तहमत न पहना करे रत्र की पहटे वेस चीज़े नहीं पहना करें आप खास आप मुश्करा है लाड़ से भरकर बोले दत पगली यह भारत रत्र हमको शैनाया पे मिला है लूंगिया पे नहीं तुम लोगों की तरह बनाओ सिंगार देखते रहते तो उमर ही बीद जाती हो चुकती शैनाय तब क्या खाक रियाज फुपा था ठीक ही बिटिया आगे से नहीं पहनेंगे मगर यह देखिए हमारे उस्ताद बिस्मिला खांजी का फोटो बहुती सुरेले सैनाय वादक थे यह इतना बता देते हैं कि मालिक से यही दुआ है कि फटा सुर्ण बख्षे लुग्या का क्या आज फटी है तो कल सिल जाएगी सन दोजार की बात है पक्का महल काशी विश्वना से लगा हुआ दिक्तम इलाका से मलाई बरफ पेशने वाले जा चुके हैं खांसा आपको इसकी कमी खलती है अब देशी घी में वह बात कहां और कहां वह कचोडी जले भी खांसा आपको बड़ी शिद्द से कमी खलती अब संगेतियों के लिए गायकों के मन में कोई आदर नहीं रहा खांसा आप अफसोच जता थे अब घंडो रियास को कौन पूस्त है रान है कहां वह कजली चैती और अदब का जमाना सच्मूच हैरान करती है काशी पका महल से जिसे मलाई बरफ गया संगीत साहित्य और अदब की बहुत सारे परंप्राय लुप्थ हो गई है एक सच्चे सूर सादक और सामाजिक की भाती काशी में जिस तरह बाबा विश्वनात और बिस्मला खां एक दूसरे के पूरक रहे हैं उसी तरह महरम ताजिया और होली अबीर गुलार की गंगा जमनी सरंस्क्रती भी एक दूसरे के पूरक रहे हैं अभी जल्दी ही बहुत कुछ इतिहास बन चुका है अभी आगे बहुत कुछ इतिहास बन जाएगा फिर कुछ बचा है तो सिर्फ काशी में हैं काशी आज भी संगेद के स्वर पर जती है और उसी की ठापों पर सोती है काशी में मरन भी मंगल माना गया है काशी आनन्द कानन है सबसे बड़ी बात है कि काशी के पास उस्ताद बेसमिला काना जैसा लए और सुर्की तमी सिखाने वाला नायाब हीरा रहा है जो हमेशा से दो कोमों को एक होने वह आपस में भायचारे के साथ रहने की प्रेणा देता रहा बारत रखन से लेकर इस देश के दोनों विश्विध्यालों की मानत उपादियों से अलंकरत वह संगीत नाटक अकादमी पुरुसकार एवन पदम भी बूशन जैसे सम्मानों से नेबल की अपनी अजेईय संगीत यात्रा के लिए बिस्मिल्ला खासाब भविश्य में हमेशा संगीत के नायक बने रहेंगे नबे वर्ष की भरी पूरी आयू में 21 अगस्त 2006 को संगीत रसिको की हार्दिक सबा से विदा हुए खासाब की सबसे बड़ी देन हमें यही है पूरे असी बरस उन्होंने संगीत की संपूर्टा वो एकादिकार से सीखने की जिजी विशा को अपने बितर जिंदा रखा तो बच्चो देखा आपने शेहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्ला खा के बारे में और आज भी उन्हें हम याद करते रहते हैं तो देखिए किस तरीके से शेहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्ला की यह रोचिक शेली यहां यतिंद्र मिश्ट जी ने बताईए हमें उनके बच्चपन के बारे में बताया वे क्या करते थे किस तरीके से अभ्यास में लगने रहते थे उनको यह भी अंदाजानी होता था कि उनके किस तरीके से हैं लेकिन जो रियाज होता है जो अभ्यास होता है वही हमें पूर्ण बनाता है और उन्होंने 80 साल तक संगीत की संपूंता को जिन्दा रखा था बच्चों और अभी पहले भी उन्होंने अपने मन में यहां जीने की प्रेणा रखी कि संगीती उनके लिए अथा सहना इवादनी उनके लिए सब कुछ है ठीके बच्चों तो इस तरीके से उन्होंने नौबत खाने में इसके लिए इबादत की अथा अर्थ प्राथना की ठीके बच्चों तो आज यह पार्ट यहीं समाप्त हो नौबत खाना परवेश द्वार की उपर मंगल धनी बजाने का इस्थान रियाज अभ्यास मार्फत मतलब द्वारा श्रंगी सींग का बना वादियंतर मुर्चंग एक परकार का लोग वादियंतर नेमत या मतलब इश्वर की देन सुख या धन दोल सजदा मतलब माथा टे तिलिस्म मतलब जादू, गमक, खुश्बू, सुघंध, अजादारी, मात्तम करना या दुख मनाना, बद सूरत, काइदे से या तरीके से, नैसरगिक, सौभाविक या प्राकतिक, दाद, मतलब शाबाशी, तालीम, शिक्षा, अदब, काइदा या साहित्य, अहलम, दिलिल यहा, तमाम तारिफ इश्वर के लिए, जी जी विश्वा मतलब जीने की इच्छा, शिरकत मतलब शामिल होना, तो बच्चों, आपको ये पार्ट बहुत अच्छा लगा होगा, किस तरीके से उस्ताद बिसमिला खाने इबादत की थी, ठीक है बच्चों, आप इसका लेख शनूतर लोंगे, ओके